Let's start blood relation topic. तो मेरे ओनली फ्रेंड स्टार्ट करते हैं आज Blood Relation का Topic. फर्स्ट अपना चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं Reasoning में। तो Blood Relation मीन्स आपके जितने भी सगे संबंधी हैं उसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। उसकी जानकारी तो आपको है ही पहले से, बट अगर क्या है इस तरह के क्वेश्चन को आप मन में करोगे, ऐसा लगता है बहुत ईजी क्वेश्चन है, मन में करोगे तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो कैसे आपको सॉल्व करना है वो आज हम लोग देखेंगे, जिससे आपके क्वेश्चन वहाँ पे गलत ना हो। तो कुछ साइन का यूज करेंगे जिससे जब भी हम सॉल्व करें उसको या फिर उसको पूरा रिलेट करने की कोशिश करें तो आसानी से कर सकें और गलत ना हो। ठीक, तो कैसे यूज करना है, मेल को हम लोग यूज करेंगे प्लस साइन से, फीमेल को हम लोग निगेटिव साइन से यूज करेंगे। ठीक, आगे जिस तरह से हम लोग फ्लो चार्ट बनाएंगे किसी भी क्वेश्चन का किस तरह से सॉल्व करना है वो देखना है। हस्बैंड और वाइफ उसको हमेशा यूज करेंगे हम इस तरीके से। ये क्या हो गए, husband and wife. Brother and sister हम यूज करेंगे हम इस तरीके से, ब्रदर सिस्टर हो गए, ब्रदर ब्रदर हो गए, ब्रदर ब्रदर हो गया, सिस्टर सिस्टर हो गई, सिस्टर सिस्टर, ये साइन से यूज करेंगे। Husband wife, brother brother, brother sister, brother brother, sister sister, brother sister. ठीक है, अब कैसे यूज करना है, अब ये हो गया father son, father son, father daughter, father son, father daughter. जो भी हमारे एक जनरेशन नीचे है उसको नीचे शो करना है, जो बराबर की जनरेशन में उसको एक साथ शो करना है। ठीक, अब वही अगर मदर और सन यूज करना है तो हम इस तरह से कर सकते हैं। मदर और डॉटर अगर हमको दिखाना है तो हम ऐसे दिखा सकते हैं। ठीक, तो ये हो गया नॉर्मल साइन जो हम लोग यूज करने वाले हैं। अब थोड़ा सा क्विक जल्दी से रिलेशन के बारे में जान लेते हैं। आपको जब भी क्वेश्चन करना है अपने को सेंटर पॉइंट पे रख के करना है तभी कर पाओगे, अदरवाइज गलती हो जाएगी। सपोज ये हो गए आप, ठीक, मैं अपने आप को लेता हूँ। ठीक, अब मेरे फादर, फादर की वाइफ हो गई मेरी मदर, तो ये हो गए फादर, ये हो गए मदर। अब फादर साइड से रिलेशन देखते हैं तो फादर के फादर मतलब एक जनरेशन ऊपर, उनसे भी बड़े, तो फादर के फादर मेरे क्या कहला गए, दादाजी कहला गए। और फादर के कि फादर की जो वाइफ होंगी वो हमारी क्या कहला जाएंगी, दादी कहला जाएंगी। अब फादर की साइड से क्या और क्या रिलेशन होता है, फादर के ब्रदर हो गए वो कहलाएंगे आपके चाचा, उनकी वाइफ कहलाने वाली हैं चाची। फादर की जो सिस्टर हैं वो कहलाएंगी आपकी बुआ।
और जितने भी लड़के होंगे इनके, ये सब कहलाएंगे आपके कजन और सब एक ही जनरेशन के सभी लोग होंगे, ठीक है। ये इतने तक आपका क्लियर होगा। अब मदर साइड से देखते हैं तो मदर, मदर की मदर, जो मदर के फादर कह लो तो फादर कहलाएंगे आपके नाना जी और उनकी वाइफ कहलाएंगी नानी। अब मदर की जो भी सिस्टर कहलाएंगी वो कहलाएंगी आपकी मौसी। मदर की जो भी ब्रदर कहलाएंगे वो कहलाएंगे आपके क्या, मामा। मामा की वाइफ हो गई मामी, मौसी के हस्बैंड मौसा जी, और जो भी जितने भी आपके इनके सबके लड़के, सबके लड़के आपके क्या कहला गए, कजन कहला गए, ठीक। तो ये हो गया आपको मदर और फादर साइड का रिलेशन, और एक साइड ही लिखना है, बता दूंगा जब क्वेश्चन करेंगे तब ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब आप हो गए, अब हो गई ये मेरी वाइफ, और मेरी वाइफ और मेरा लड़का हो गया, ये तो हो जाएगा सन। मेरी लड़की हो गई वो क्या हो जाएगी डॉटर। मेरे लड़के के वाइफ, मेरी लड़की के जो भी वाइफ होगी वो कहलाएगी डॉटर इन लॉ, ठीक है। और मेरी लड़की का हस्बैंड वो क्या कहलाएगा, son in law. In law, in law भी आपको समझ में आ गया। अगर आपके दो लड़के हो गए, तीन लड़के हैं, एक लड़का एक लड़की एक और लड़का है सपोज आपके, तो वो आपकी बहू का क्या कहलाएगा, ब्रदर इन लॉ कहला जाएगा। और आपकी बहू का आपकी लड़की से क्या रिलेशन रहेगा, वो रहेगा सिस्टर इन लॉ का। तो ये तो समझ जाना बाद में। तो ये नॉर्मल एक रिकैप हो गया आपके पूरा रिलेशन, इसी से पूरे क्वेश्चन आने हैं। किस तरीके से करना है स्टार्ट करते हैं, प्रैक्टिस करेंगे तो आ जाएगा, अभी थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा होगा। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन पढ़ो। क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, ए is बीज डॉटर। अब क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, अगर ये मन में भी सॉल्व कर सकते हो, बट मन में सॉल्व करोगे तो गलत जरूर हो जाएगा। तो क्वेश्चन पहले पढ़ो पूरा। A is B's daughter, B is C's mother, D is C's brother, how is D related to A. कितना कंफ्यूजिंग लग रहा है ना, लेकिन आपको करना कैसे, जैसे ही पढ़ो तो उसी समय आपको जो भी रफ कॉपी मिलती है उसमें आपको ये डायग्राम बना लेना है। क्वेश्चन आपको I hope दिख रहा होगा। ए इज बीज डॉटर, तो ए क्या है, बी की डॉटर है, डॉटर हो गई माइनस बी की डॉटर है। अभी बी को नहीं बताया है कि बी क्या है, पिता है या फिर माता है। जब तक जेंडर डिफाइन ना हो अपने से जेंडर नहीं यूज करना है, इससे बहुत बार क्वेश्चन गलत होता है और ये कॉमन प्रॉब्लम है इसमें। तो ए इज बीज डॉटर, तो ए बी की डॉटर, जो भी उसमें बोल रहा है उसको लिखते जाना है। अब B is C's mother, B क्या है, सी की मदर है, बी सी की मदर है। अब यहाँ पे जेंडर इसने डिफाइन कर दिया, सी की मदर है, ठीक है। D is C is brother, D क्या है, सी का भाई है। डी क्या है, सी का भाई है। ठीक, how is D related to A, D और ए में क्या रिलेशन है। अब यहाँ पे देखो, पहले ही उसने क्या बोला, A is daughter of B, A is B's daughter, मतलब ए लड़की है बी की। ठीक, अब सोच लो तुम ए हो, तुम्हारी मदर क्या हो गई, बी हो गई। अब B is C's mother, B क्या है, सी की मदर है, मतलब सी एक है, उसकी मदर भी बी है, तो वो क्या हो गया, तुम्हारा भाई होगा या फिर बहन होगा, दोनों हो सकते हैं, दोनों चांसेस हैं, अभी इसमें डिफाइन नहीं किया था। फिर क्या कहता है, D is C's brother, मतलब जो सी है तुम्हारा भाई या बहन है, उसका भाई है डी, तो तुम्हारा भी भाई हो गया, एक ही जनरेशन के तुम हो गए। अब क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, how is D related to A, D का ए से क्या संबंध है। तो आप बताओ कि क्या संबंध है डी का ए से। अब यहीं पे शो हो रहा है कि ये तुम्हारी माँ हो गई, ये हो गए तुम, ये तुम्हारा भाई बहन हो सकता है, ये सब एक ही जनरेशन की एक लाइन में लिखे, तो आपको क्या पता चल गया डी आपका क्या होगा, डी का ए से क्या संबंध है, डी ए का क्या है, ब्रदर, डी ए का क्या हो गया, ब्रदर हो गया, ये एक ही लाइन में हो गया सभी, तो क्या हो गया, ब्रदर हो गया। इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। क्लियर हो गया कैसे कैसे लिखा, ये आप प्रैक्टिस कर लेना। ये हो गया फर्स्ट क्वेश्चन, आई होप कि ये क्लियर हो गया होगा। आप चलते हैं सेकंड क्वेश्चन में। तो सेकंड क्वेश्चन देखना कैसे सॉल्व करते हैं। सेकंड क्वेश्चन ये दूसरे टाइप का क्वेश्चन है, इस जो फर्स्ट टाइप के क्वेश्चन है वो आप और भी सॉल्व कर लोगे तो आपको क्लियर हो जाएंगी चीज़ें और अच्छे से। अब based on the statement please find out, find who is the uncle of G, मतलब कि हमें क्या पता करना है कि जी का अंकल कौन है। ठीक, तो कथनों के आधार पर बताइए जी का चाचा कौन है। तो जो जो कह रहा है आपको सिर्फ उसको बना लेना है, उससे आपको क्लियर हो जाएगा। F is brother of A, F क्या है, ब्रदर है ए का, अभी ए को डिफाइन नहीं किया है। C is the daughter of A, C क्या है, डॉटर है। डॉटर को मैं कहाँ लिख रहा हूँ, नीचे लिख रहा हूँ, ये इससे ब्रदर है तो एक ही रिलेशन में तो उसको टच करके नीचे लिख, एक जनरेशन नीचे तो नीचे लिख रहा हूँ। K is the sister of F, K क्या है, सिस्टर है एफ की। और G is the brother of C, G क्या है, ब्रदर है सी का। जिससे जो रिलेटिव है उसी से टच करके आपको बनाना है लाइन। ठीक, तो ये पूरा आपको स्टेटमेंट दिया हुआ है। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि find out who is uncle of G. G ये है, इसका अंकल कौन है, जी ये है, इसकी बहन ये है, फादर या फिर मदर कोई भी हो सकते हैं ये। तो चाचा कौन होगा, चाचा वही होगा जो फिर फादर का ब्रदर होगा। तो यहाँ पे फादर का ब्रदर आपको कोई कौन शो कर रहा है, सीधे सीधे एफ शो हो रहा है, तो एफ इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ में आया?
पहले आप पूरा बना लीजिए, F is brother of A, पहले आपने बना लिया। फिर C is the daughter of A, इस इंफॉर्मेशन आपको दी। फिर दिया K is the sister of F, तो के सिस्टर है आपकी एफ की। फिर G is the brother of C, G brother है सी का, ये बना लिया। फिर इसमें क्या पूछा था कि find who is the uncle of G, G का अंकल कौन है, तो जी का अंकल वो होगा, अंकल कौन होते हैं, आपके फादर के ब्रदर हो गए या फिर मदर के ब्रदर हो गए, दोनों को आप अंकल यूज करते हो। मैटरनल अंकल उसमें यूज करते हो मदर साइड में, फादर में अंकल यूज करते हो। यहाँ पे ए का जेंडर नहीं डिफाइन किया है, तो मदर या फादर दो में से एक ही होंगे, तो उनका एफ का रिलेशन शो कर रहा है कि ए के ब्रदर है, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, एफ क्या होंगे, अंकल हो जाएंगे जी के। I hope कि क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं तीसरे number of type of question में। ये बहुत ही इजी टाइप का क्वेश्चन होता है, बट जब पढ़ोगे तो इतना कंफ्यूजिंग लगेगा आपको कि ये क्वेश्चन आपसे नहीं बन पाएगा, ऐसा लगेगा अगर आपने प्रैक्टिस नहीं की है। तो पहले तो क्वेश्चन पढ़ना है अच्छे से। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पॉइंटिंग टुवर्ड्स साक्षी, साक्षी की तरफ देख के रिया सेड, रिया बोलती है your mother is the younger sister of my mother. Sakshi से रिया क्या बोल रही है, your mother मतलब साक्षी की mother is the younger sister of my mother, Sakshi की मदर रिया की मदर की छोटी बहन है। तो how is Sakshi related to Riya, तो साक्षी और रिया से कैसे रिलेट कर रही है, मतलब क्या संबंध है उसके। हिंदी में पढ़ लो, साक्षी की ओर देखकर रिया बोलती है तुम्हारी माँ मेरी माँ की छोटी बहन है। तो बताइए साक्षी का रिया से क्या संबंध है। इस तरीके के क्वेश्चन बहुत आते हैं। तो सबसे फर्स्ट आपको देखना है क्या लिखना है, जिस तरीके से अपने बेसिक हैं उसी तरीके से सॉल्व करना है। Pointing toward Sakshi Riya said, तो साक्षी को हम इस सेंटर में लिखते हैं सबसे बेस्ट। और एक चीज़ और, कभी भी जेंडर अपने से नहीं डिफाइन करना है कि साक्षी, अगर आपको समझ में आ रहा है कि ये फीमेल नेम है, बट अगर आपको क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ है तो आपको अपने से नहीं सोचना है कि ये फीमेल है या फिर मेल है। जिस तरह से क्वेश्चन में अगर डिफाइन किया गया है उसके बेसिस पे ही आपको सॉल्व करना है। अभी अगर नहीं डिफाइन किया है तो आपको कुछ नहीं पता कि क्या है दोनों, ठीक। अब है pointing towards Sakshi Riya said, Riya क्या बोलती है, साक्षी रिया की ओर देख के बोलती है, ये रिया है कि your mother, साक्षी की मदर हो गई, तो साक्षी की मदर हम बना लिए। Your mother is the younger sister of my mother, Sakshi की मदर है यंगर सिस्टर, तो सिस्टर क्या है, ये यंगर सिस्टर, सिस्टर हम शो कर लिए, ऑफ my mother मतलब रिया की जो मदर हैं उनकी यंगर सिस्टर हैं साक्षी की मदर। तो रिया और साक्षी का क्या संबंध हो गया, आपकी माँ हो गई, आपकी माँ की बहन हो गई, बहन की लड़की, और आप में क्या संबंध होता है, क्या संबंध होता है, कजन का। अब ऑप्शन जब आप देखोगे तो ऑप्शन क्या समझ में आएगा, uncle, nephew, cousin, father. Cousin इसलिए कजन में क्या है कि बहुत डिफरेंस रहता है, तो उसको हिंदी भी देख लेना और जेंडर अपने से नहीं डिफाइन करना है। जैसे इसमें मौसेरा भाई हिंदी में दिया हुआ है, तो लोग सोचेंगे नाम तो दोनों किस में थे, फीमेल के नेम थे, तो मौसेरा भाई कैसे दे दिया, तो यहीं पे वहाँ पे गलती हो जाती, कुछ दूसरा लगा के आ जाते हैं। तो यहाँ पे हमको गलती नहीं करनी, क्या होगा, कजन होगा। इतना सिंपल सा क्वेश्चन था, दो सेकेंड का क्वेश्चन है आपको, अगर आपको क्लियर है। ये थर्ड टाइप का क्वेश्चन हो गया। अब आते हैं फोर्थ टाइप ऑफ क्वेश्चन में। फोर्थ टाइप ऑफ क्वेश्चन में मैं फास्ट फास्ट आपको जरूर बता रहा हूँ, पर आप आराम से देखना, एक दो बार अपने से प्रैक्टिस भी करना। अब क्वेश्चन में क्या होगा, इस तरीके के एक स्टेटमेंट दिया होगा जिसमें से तीन चार इन्फॉर्मेशन आपको ऊपर दी होगी, ठीक। फिर नीचे एक एक्सप्रेशन दिया होगा, जैसे ये इसमें एक्सप्रेशन दिया हुआ है, और फिर पूछ रहा है कि M related to B, M का B से क्या संबंध है, ठीक। लेकिन जो ये प्लस साइन शो किया हुआ है इसका क्या मतलब है, ये ऊपर दिया हुआ है कि P इंटू क्यू मतलब क्या है, कहीं पे भी P इंटू क्यू लिखा होगा इसका मतलब है P फादर है Q का, P माइनस क्यू लिखा होगा तो P is sister of Q, मतलब P सिस्टर है Q की, P प्लस क्यू लिखा होगा तो P is the mother of Q, और P डिवाइड बाय Q मतलब कि P भाई है Q का। ये एक्सप्रेशन दिया है और फिर पूछ रहा है M related to B, M का B से क्या संबंध है। क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट लग रहा है, पर डिफिकल्ट बिल्कुल नहीं है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपके सामने है। जिस तरह एक्सप्रेशन कह रहा है उस तरह आपको लिखते जाना है, ऑप्शन तो देखना ही नहीं है पहले। अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या बोल रहे हैं, B प्लस डी, तो B प्लस डी तो P प्लस क्यू यहाँ पे क्या बोल रहा है, P is the mother of Q। इसी तरह B प्लस डी है तो B is the mother of D। समझ में आया, ये है B प्लस डी। अब आते हैं नीचे, अब B प्लस डी का इतना हो गया, B is the mother of D, इसके बेसिस पे ऊपर आपको को जो दिया हुआ था इन्फॉर्मेशन। अब ये नीचे क्या बोलते हैं, D into M, D into M मतलब P इंटू क्यू कहीं पे लिखा रहता है उसका मतलब होता है P is the father of Q, तो D इंटू एम का मतलब हो गया है D is the father of M। इस चीज ये क्या हो गया, D इंटू एम शो कर रहा है, ये आपका B प्लस डी शो कर रहा है, कर रहा है ना। अब देखो, अब सबसे लास्ट क्या बच गया, m डिवाइड बाय एन, तो m यहाँ पे है, तो m डिवाइड बाय एन मतलब क्या होता है कि m is the brother of Q, तो m is the brother of एन, इस चीज़ को एम डिवाइड बाय एन को हमने ऐसे लिया लिखा, तो ये पूरा आपका एक फ्लो चार्ट बन गया। अब आपको समझ में आ गया एक कि कैसा क्या है। ये एक जनरेशन है, उसका लड़का ये हो गया, इसके ऊपर वाली जनरेशन ये हो गई, ठीक। अब क्या पूछ रहा है कि M related to B, M का बी से क्या संबंध है। एम मतलब एम हो गया, उसके फादर हैं डी और डी की मदर हैं क्या, बी। तो एम का बी से क्या संबंध है, क्या संबंध है, how is M related to B. M B का क्या लगेगा, तो एम बी का क्या लगेगा, आपके दादी के आपका क्या रिलेशन हो गया, आप उनके क्या हो गए, ग्रैंडसन हो गए, ठीक। अब यहाँ पे दो ऑप्शन है, ग्रैंड डॉटर और ग्रैंडसन भी दिया है। आपको यहाँ पे मेल शो कर रहा है, जब आप क्वेश्चन सॉल्व किए तो वहाँ पे शो कर रहा है मेल है, यहाँ पे एम मेल है, तो वो क्या हो जाएगा, ग्रैंडसन आंसर हो जाएगा। अब देखो इसमें दो तीन आंसर हो सकते हैं। इन केस वो पूछ रहा होता एन, एन का बी से क्या संबंध है, तो ना ए आंसर होता ना बी होता, आंसर यहाँ पे नन ऑफ द एबव दिया है तो नन ऑफ द एबव होता। और वहीं पे अब अगर डी ऑप्शन ये दिया होता ग्रैंड डॉटर और ग्रैंड सन, तो उस केस में डी आंसर होता, दोनों ही आंसर ना होते। और एक और ऑप्शन हो सकता था कि एन का बी से क्या संबंध है, उसमें सिर्फ ग्रैंड सन बस आंसर दिया होता, ग्रैंड डॉटर की जगह अंकल यहाँ पे आंटी दिया होता तो ग्रैंड सन हो जाता। तो जिस तरह से ऑप्शन दिए होंगे उसी तरीके से आपके आंसर आए होंगे आएंगे। क्लियर हो गया कैसे किया हम लोगों ने, एक बार और देख लो आप। बी प्लस डी, तो ऊपर क्या दिया हुआ था, P is the mother of Q, P plus Q का मतलब, तो इसका मतलब हो गया B is the mother of D, किया आपने। फिर आए D into M, P into Q का मतलब है P is the father of Q, तो D into M means D is the father of M. अब है M divide by M N, तो M divide by N P divide by Q का मतलब है कि P is the brother brother of Q, तो एम डिवाइड बाय एन मतलब M is the brother of N. ये पूरा फ्लो चार्ट बना, मतलब कि एम और एन भाई हैं, एम भाई है एन का, फिर एम के फादर हो गए डी और एन के फादर भी डी हो गए और डी की मदर है बी। और क्वेश्चन क्या पूछ रहा था कि एम का बी से क्या रिलेशन है, तो एम का बी से सीधे सीधे आपको ये कहला गई आपकी दादी, ये आपके कहला गए पापा और ये हैं आप, तो आपका दादी दादी आप दादी के क्या लगेंगे, तो आप दादी के क्या हो गए, ग्रैंडसन हो गए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ग्रैंडसन हो जाएगा। क्लियर। अब आते हैं फिफ्थ नंबर ऑफ क्वेश्चन में, एक और क्वेश्चन ये टाइप भी देख लो, और इस तरह के क्वेश्चन भी पांच टाइप के क्वेश्चन है, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे आपको इसी के आसपास, तो इसी की थोड़ी प्रैक्टिस कर लेना, दो तीन बार इसी तरह के क्वेश्चन लगा लेना तो आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी।
सेम इसमें भी दिया हुआ है डायरेक्शन, तो direction P minus Q means P is the father of Q, P plus Q means P is the daughter of Q। तो ये जो भी दिया होगा इसको पढ़ने की आपको जरूरत नहीं है। फर्स्ट आप क्या देखो, सबसे first expression P into Q minus T, how is T related to P, T का P से क्या संबंध है ये पूछ रहा है। एक्सप्रेशन क्या दिया है हमको, P into Q minus T, तो जो जो कह रहा है वही हमको शो कर देना है। P into Q का क्या मतलब होता है, P into Q का मतलब होता है P is the wife of Q, P is the wife of Q। बताया था आपको हस्बैंड वाइफ को कैसे शो करना है, P is the wife of Q। तो जब वाइफ है क्यू की तो Q हो गया आपका क्या हो गया, मेल हो गया, अपने से जेंडर डिफाइन नहीं करना है। अब है Q minus T, तो Q minus T, P minus Q का मतलब होता है P is the father of Q, Q minus T का मतलब हो गया Q is the father of T। तो Q father हो गया, T हो गया आपका सन भी हो सकता है, डॉटर भी हो सकता है। अभी कुछ आपको डिफाइन इसमें नहीं किया है। क्वेश्चन क्या पूछा है, how is T related to P, मतलब T का P से क्या संबंध है। तो हस्बैंड वाइफ हो गए तो T सन भी हो सकता है और डॉटर भी हो सकता है। अब देखते हैं ऑप्शन क्या है। तो ऑप्शन क्या है, ऑप्शन क्या क्या दिया है, डॉटर। आप सीधे क्वेश्चन सॉल्व करोगे, डॉटर देखोगे, डॉटर में आंसर लगा दोगे, क्योंकि दोनों हो सकता है और इसने अभी डिफाइन नहीं किया है। Sister, mother, can not determine और नन ऑफ the above. अब देखो कितना कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम हो गई आपके सामने। अभी एक और चीज़ ये कर सकता था, यहाँ पे मदर हटा के नन ऑफ the above ऊपर कर देता तो चार ऑप्शन आपके पास हो जाते। इसमें सीधे सीधे आप सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी में डॉटर लगा के आ जाते। कितना सिंपल है, हस्बैंड वाइफ है, उनका एक लड़का है टी, जो कि सन या डॉटर कुछ भी हो सकता है, तो सीधे डॉटर ही होगा, आप लगा दोगे। लेकिन जब आपका इसमें ऑप्शन दिया है नन ऑफ the above तो नहीं होगा, कैन नॉट डिटरमाइन, आप नहीं बता सकते हो सन है या फिर डॉटर है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा कैन नॉट डिटरमाइन। तो ये क्वेश्चन पहले एग्जाम में आया हुआ है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ इसको। तो इस तरीके से कितना सिंपल क्वेश्चन था, बट एक गलती के कारण आपको पूरा गलत हो जाता, इसलिए इस तरीके की गलती नहीं दे करना है, ऑप्शन देख लेना है। अगर वहीं पे अगर नन ऑफ the above की जगह यहाँ पे चौथा ऑप्शन सिर्फ अंकल होता तो उस केस में और none of the above answer नहीं होता तो आप डॉटर लगा देते, या फिर सन होता तो सन लगा देते। लेकिन अगर आपको दो ऑप्शन दिए कैन नॉट डिटरमाइन और नन ऑफ the above, तो अभी जो ये एक्सप्रेशन शो कर रहा है इसमें आप डिफाइन नहीं कर सकते। आई होप कि आपको ये समझ में आ गया। ये तो पांच टाइप के क्वेश्चन थे, इसी तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जनरली आपके Blood Relation से। कोई और भी क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट कर देना, उसका आंसर मैं आपको बता दूंगा कैसे सॉल्व करना है। बाकी हमेशा जब भी सॉल्व करना इसी तरीके से सॉल्व करना कि जो भी एक जनरेशन को एक साथ लिखना। हस्बैंड वाइफ हो गए, ठीक। अब इनके ब्रदर हैं, उसका रिलेशन इसी से टच करके एक साइड लिखना, जो लड़के हैं उनको नीचे लिखना, एक जनरेशन जो है, एक जनरेशन जो उससे बड़ी है तो उसको ऊपर लिखना। इससे कुछ भी होगा तो आपको एक बार में समझ में आ जाएगा इस फ्लो चार्ट से, और तुरंत आप सेकंडों में आंसर सही लगा सकते हैं और बिल्कुल सही आंसर करके आएंगे। ओके, तो ये पांच क्वेश्चन हम लोगों ने करे। अगर किसी में डाउट होगा तो नीचे कमेंट कर देना। I hope कि चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। थोड़ा जल्दी जल्दी ज़रूर बताया गया क्योंकि फिर बहुत बोरिंग हो जाएगी चीज़ें, और इसको आसानी से पढ़ लो और थोड़ी सी प्रैक्टिस करना। और बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे नहीं, दो क्वेश्चन इससे आते हैं तो दो दो क्वेश्चन आप बहुत आसानी से कर सकते हो। हमेशा फ्लो चार्ट ज़रूर बना के करना। Okay, thank you, thank you for watching and best of luck.